हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं अखिलेश आप सभी लोगों का अपने यूट्यूब चैनल akhilesh math पर स्वागत करता हूं। कैसे हो दोस्तों, और आप लोगों की तैयारी कैसी चल रही है? <clears throat> जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हमारा जो टॉपिक था वो क्या चल रहा था, average, औसत। औसत में हम बहुत ही अच्छे अच्छे, पिछले एपिसोड में हमने बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन किए और देखिए आप लोगों का कॉन्सेप्ट अच्छा किया, मजबूत किया, एकदम दमदार वाला। देखिए उसमें हमने क्या बताया, आप लोगों को ट्रिक भी बताई है, कॉन्सेप्ट भी बताया है, किस तरीके से आप सवाल कर सकते हैं। इस तरीके से अगर आप सवाल करते हैं तो आप यकीन मानिए आप बहुत जल्दी बहुत अच्छे अच्छे सवाल लगाने लगेंगे। और देखिए सिंपल सवालों में कुछ नहीं रखा है, अच्छे अच्छे सवाल करिए और अच्छे तरीके से पढ़िए, ठीक है। फिर ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आज हम शुरू करते हैं प्रतिस्थापन के कॉन्सेप्ट। काहे के कॉन्सेप्ट? प्रतिस्थापन के कॉन्सेप्ट। प्रतिस्थापन का मतलब क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह प्रतिस्थापित किया जाता है, उसी को हम कहते हैं प्रतिस्थापन। तो देखिए प्रतिस्थापन में सबसे पहले एक बात ये सीख लेनी है आप लोगों को, average बराबर क्या होता है, सम बटे नंबर। बताइए होता है कि नहीं होता है? ये तो हमने बता दिया है, average बराबर होता है सम बटे नंबर। अब यहाँ पे एक बात ये ध्यान में रखना कि यदि average बढ़ेगा, average बढ़ेगा तो सम जो होता है, सम बटे नंबर होता है, तो यहाँ पे सम भी बढ़ेगा। अगर average बढ़ेगा तो सम भी बढ़ेगा, अगर सम बढ़ेगा तो average भी बढ़ेगा, यदि average घटेगा तो सम भी घटेगा, यदि सम घटेगा तो average भी घटेगा। बस इतनी बात ध्यान रखना है। क्या ध्यान रखना है? average बराबर, average जो है, average सीधे किसके, सम के प्रोपोर्शनल होता है, सम के प्रोपोर्शनल होता है। कहने का मतलब है यदि average बढ़ेगा तो सम बढ़ेगा, average घटेगा तो सम घटेगा। बस इतनी बात ध्यान में रखना है और कुछ भी नहीं याद रखना है इसमें, ठीक है। अब देखिए सवाल करते हैं तो समझ में आएगा प्रतिस्थापन के कॉन्सेप्ट। देखिए सवाल आपकी स्क्रीन पे देखिए, एक छात्रा दस द्वि अंकी संख्याओं का औसत ज्ञात करता है। एक छात्र क्या करता है, दस द्वि अंकी संख्याओं का औसत ज्ञात करता है। संख्याओं को लिखते समय गलती से एक संख्या के अंक पलट जाते हैं। जब दस अंकों, दो अंकों की दस संख्या लिखता है, उसमें क्या होता है, गलती से एक संख्या के अंक पलट जाते हैं। अंक पलट जाते हैं तो परिणामतः उत्तर सही से चार दशमलव पाँच कम प्राप्त होता है। सही से क्या होता है, उत्तर जो है चार दशमलव पाँच कम प्राप्त होता है। उस संख्या के अंकों के अंतर ज्ञात कीजिए, उस संख्या के अंकों में अंतर ज्ञात कीजिए जो संख्या पलटी थी।
जिन संख्याओं में उसने गलती की थी, जिन संख्याओं में उसने गलती थी की थी उन संख्याओं के अंकों का अंतर ज्ञात करना है। अंकों का क्या ज्ञात करना है? अंतर। कहने का मतलब जैसे त्रे छत्तीस है, छत्तीस को उसने तिरसठ लिख दिया तो इसका अंतर ज्ञात करना है। ये चीज़ आप लोगों को याद करनी है। इसके अंतर कितना हो जाएगा? तीन अंतर हो जाएगा। तो देखिए इसका अंतर हम कैसे ज्ञात करते हैं। सबसे पहले संख्या कितनी है? दो अंकों की है। कितनी संख्या है? दस। देखिए नौ तो संख्या उसने वैसे भी लिखी होंगी। यहाँ पे एक बात ये याद रखना कि average जो है वो कितना क्या हुआ है? चार दशमलव पाँच कम प्राप्त हुआ है। average क्या हुआ? चार दशमलव पाँच घटा है। average चार दशमलव पाँच घटा है कि नहीं घटा है बताइए? average चार दशमलव पाँच घटा है तो सम जो हो जाएगा, सम जो होगा वो भी घटेगा। सम घटेगा कि नहीं घटेगा? यहाँ पे ये बात याद करो कि average बराबर होता क्या है? average बराबर होता है सम बटे नंबर, होता है कि नहीं होता है? average बराबर सम बटे नंबर होता है। अब यहाँ पे इन्होंने बताई है दस अंकों की संख्या है, वो दो अंकों की संख्या है। कितनी संख्या है? दस। नौ तो लिखी होंगी, एक संख्या में गड़बड़ हुआ है तो average चार दशमलव पाँच कम हुआ है, तो सम भी क्या हो जाएगा? चार दशमलव पाँच गुणे दस गुणे दस। कहने का मतलब ये है कि average दस संख्याओं पर चार दशमलव पाँच कम हो गया है। दस संख्याओं में चार दशमलव पाँच कम हो गया है, मतलब इतना कम हो गया है। उसने क्या किया है? नौ संख्याओं का भी कुछ कुछ खींच लिया है, तभी तो average कम हुआ है। तो सम क्या हो जाता है? हमने बताया था सम जो होता है, सम बराबर होता है average इंटू नंबर, होता है कि नहीं होता? देखिए इसका इधर गुणा कर दिया, सम बराबर होता है average इंटू नंबर। तो सम बराबर अगर हम निकालते हैं तो average चार दशमलव पाँच गुणे दस, क्योंकि संख्याएं कितनी दी गई है? दस। तो यहाँ पे कितना कम हो गया? यहाँ पे चार, इसमें गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा? चार दशमलव पाँच में दस का गुणा करेंगे तो पैंतालीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा? पैंतालीस आ जाएगा। इतनी बात समझ आई? इसका इसमें गुणा किया तो दशमलव हट जाएगा। बताइए कोई दिक्कत? अब संख्या दो अंकों की है, मान लिया संख्या ए और बी है, संख्या कैसी है? ए और बी है। अब संख्या ए और बी है, इसको हमने लिख क्या दिया? इसको हमने लिख दिया बी और ए लिख दिया। क्या लिख दिया? बी और ए लिख दिया, इस तरीके से लिख दिया। ए को हमने क्या लिख दिया? बी और ए लिख दिया। अब देखिए संख्या होती क्या? दो अंकों की संख्या है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? दो अंकों की संख्या है तो क्या हो जाएगा? दस ए क्या हो जाएगा, दस ए प्लस बी। दो अंकों की संख्या कैसे लिखी जाती है, दहाई का अंक प्लस इकाई का अंक। दहाई के अंक में हमने दस से गुणा कर दिया, दस से, जैसे तीन दहाई का अंक है और छः इकाई का अंक है, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, तीन दस गुणे तीन प्लस छः, क्योंकि इकाई में एक का गुणा होता है, तभी तो दस तिया तीस प्लस छः, तभी तो छत्तीस आता है। ये बात समझ आई कि नहीं आई? तो यहाँ पे देखिए हमने क्या कर दिया, संख्या कौन सी लिख दी, दस ए प्लस बी। यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे हो गया दस बी प्लस ए, दस बी प्लस ए। बताइए संख्या को हमने क्या कैसे लिख लिया, दस बी प्लस ए, मतलब अंक पलट दिए हैं, इधर का उधर अंक कर दिया है। अब इसमें हम देखते हैं संख्या कितनी कम हो गई। ये कुछ संख्या थी, इसे हमने इसको इस तरीके से लिख दिया, अंक पलट दिए, तो हम देखते हैं कितना कम हो गई। जैसे छत्तीस थी तिरसठ लिख दिया, या तिरसठ थी छत्तीस लिख दिया, तो तिरसठ से हमने छत्तीस घटा के देख लिया कितना कम हुआ, तो वही हमने यहाँ पे देख लिया तो कितना कम हो गया। देखिए दस ए से एक ए चला, इसको घटाएंगे, इसको घटा देंगे, इसको घटाएंगे तो इससे दस ए से एक ए चला जाएगा तो कितना बचेगा, नौ ए प्लस यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस एक बी से दस बी घटाएंगे तो क्या आ जाएगा माइनस के नौ बी। इतनी बात अगर नहीं समझ में आती है तो इस तरीके से देखते हैं। घटाने में क्या होता है, नीचे वाले के चिन्ह बदल जाते हैं, ये बात नाइन्थ में सिखाई गई होगी। तो देखिए इसको किस तरीके से बता सकते हैं हम, प्लस के दस ए माइनस का ए, तो प्लस के नौ ए बचे कि नहीं बचे। यहाँ पे प्लस का एक बी माइनस के दस बी, तो माइनस के नौ बी बचे कि नहीं बचे। यहाँ से नौ कॉमन ले लिया तो क्या आ गया A minus B, A minus B आ गया। तो नौ इंटू ए माइनस बी, ये क्या आ गया, ये क्या आ गया, ये दोनों संख्याओं का अंतर आ गया, मतलब इतनी संख्या कम हो गई है, बची संख्या इतनी हो गई है। कहने का मतलब ये था कि दो अंकों की संख्या थी वो इस तरीके से थी, उसको हमने ऐसे लिख दिया तो कितना अंतर आ गया। हम देखते हैं कितना कम हो गई, इतना कम हो गई। और हमने इधर से निकाला था तो कितना सब में कम हो गया था, पैंतालीस सब में कम हो गया था। सब में कितना कम हुआ, पैंतालीस। यहाँ कितना कम हुआ, इतना। तो इसका मतलब ये दोनों बराबर होने चाहिए, इन दोनों को हम बराबर कर देते हैं। बराबर करने के लिए हम क्या करेंगे, नौ ए माइनस बी लिख दिया, नौ से इसको काट दिया, नौ पना पैंतालीस, तो ए माइनस बी बराबर कितना आ गया, पाँच। ये दोनों संख्याओं का अंतर आ गया कि नहीं आ गया बताइए। दो संख्याएं जो हमने ए बी मानी थी उनका अंतर आ गया, ए माइनस बी बराबर कितना आ गया, पाँच। यही इस सवाल का आंसर है। आप इस तरीके से कर सकते हैं, बहुत अच्छे तरीके से सवाल को कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इसको बिगाड़ देते हैं और फिर आगे के सवालों पे चलते हैं।
उम्मीद करता हूँ सभी लोगों के समझ में आया होगा। बताइए कोई अगर दिक्कत हो, अगर दिक्कत है तो वो भी दूर हो जाएगी, चिंता ना करिए, सिर्फ पढ़ते रहिए, डरिए मत। देखिए कुछ लोग जो होते हैं वो टिक नहीं पाते हैं, कहीं भी टिक नहीं पाते, पढ़ नहीं पाते हैं। पढ़ लेते हैं सब कुछ लेकिन टिक नहीं सकते। टिक के अगर पढ़ें एक जगह तो वो सफल हो सकते हैं, ठीक है, और सीख सकते हैं अच्छे तरीके से गणित। अब देखिए दूसरा सवाल है, एक छात्र जो है बीस द्विअंकी संख्याओं का औसत ज्ञात करता है। एक छात्र बीस, संख्या कितनी है बीस, और कितने द्विअंकी वाली हैं, द्विअंकों वाली हैं, द्विअंकी संख्याओं को ज्ञात संख्याओं का औसत ज्ञात करता है। संख्याओं को लिखते समय गलती से एक संख्या के अंक पलट जाते हैं। एक संख्या के क्या होते हैं, अंक पलट जाते हैं। परिणामतः उत्तर सही उत्तर से दो दशमलव सात कम प्राप्त होता है। कितना कम प्राप्त होता है, दो दशमलव सात कम प्राप्त होता है। ठीक, चलो कोई बात नहीं, दो दशमलव सात कम प्राप्त होता है। इसके बाद क्या बताया है, उस संख्या के अंकों का अंतर अंतर कितना है जिन संख्याओं में उसने गलती की है, उन संख्याओं का अंतर क्या है जिनमें उसने गलती की। अब देखिए बात वही है, इसमें संख्या कितनी है बीस है, इससे कोई मतलब नहीं, संख्या उन्नीस तो उसने वैसे लिखी होगी, एक संख्या में अंतर हुआ है। तो देखिए इसमें अंतर कितना हुआ है कम, दो दशमलव सात। कितना कम हुआ है, average जो है कितना कम हुआ है, दो दशमलव सात average, दो दशमलव सात कम प्राप्त हुआ है। average दो दशमलव सात कम प्राप्त हुआ है, तो सम जो है, सम में क्या हो जाएगा, सम भी दो दशमलव सात इंटू कितनी संख्या है बीस, कितनी संख्या है बीस, तो दो दशमलव सात का जब बीस में गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, बीस का जब गुणा करेंगे सत्ताईस दूना चौवन, कितना आ जाएगा चौवन आ गया। मतलब average कितना, सम कितना कम हो जाएगा, चौवन average कम, सम कम हो जाएगा। अब यहाँ पे संख्याएं हमने कौन कौन सी मानी थी, एक ए मानी थी, देखिए कौन कौन सी संख्याएं मानी थी, ए और बी, हमने दो संख्याएं मान ली। तो यहाँ पे क्या हमने लिख लिया, उनको बी ए लिख लिया। बोलिए कोई दिक्कत यहाँ तक। अब देखिए इसको हम किस तरीके से लिखते हैं, इसको लिख लिया दस ए प्लस बी, ठीक है, दो अंकों की संख्या है, इसको हमने यहाँ पे क्या लिख लिया दस बी प्लस ए, ठीक है। संख्या कितनी थी, ए बी थी, तो इसको हमने लिख लिया दस ए प्लस बी, उसको हमने बी ए लिख लिया तो दस बी प्लस ए हो गया। अब इसमें हम अंतर निकालते हैं तो अंतर कितना हो जाएगा, दस ए से एक ए चला गया नौ ए, बी से दस बी जाएंगे तो माइनस के नौ बी, नौ कॉमन ले लिया तो क्या आ जाएगा, ए माइनस बी बराबर नौ ए माइनस बी, नौ इंटू ए माइनस बी आ गया। अब देखिए यहाँ पे इतना कम हुआ, कहने का मतलब ये है कि जैसे अगर कोई संख्या तिहत्तर थी उसको हमने सैंतीस लिख लिया तो हम इसको घटा के देख लेते हैं तो कितना आ जाएगा, तीन से यहाँ से तेरह, तेरह से सात गए छः, यहाँ बचे चार, चार से तीन गए तीन, नहीं यहाँ बचे छः, छः से तीन गए तीन, छत्तीस आ गया। और यहाँ पे कितना सम कमाया, चौवन कमाया। जैसे यहाँ पे कितना कमा गया, छत्तीस, तो छत्तीस को चौवन के बराबर कर देते हैं, इस तरीके से निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे इतना कम हो गया है संख्या, इतनी कम हो गई, लेकिन यहाँ पे सम कितना कम हुआ है, यहाँ पे इतना कम हुआ है, तो इन दोनों को बराबर कर देते हैं, नौ ए माइनस बी बराबर चौवन, ठीक है। अब इसको काट देते हैं, नौ छाक चौवन, तो ए माइनस बी कितना आ गया, ए माइनस बी छः आ गया। तो उनका अंतर कितना हो जाएगा संख्याओं का, छः आ जाएगा। यही इस सवाल का आंसर है। आप इस तरीके से बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। अब इसको बिगाड़ देते हैं, फिर आगे के सवालों पे चलते हैं। देखिए मन लगा के पढ़िए, कुछ नहीं है इन सवालों में, अपने आप हो जाएंगे अगर दो तीन बार मेहनत करोगे और देखिए अच्छे मन से पढ़ोगे, एक जगह मन एकत्रित करके पढ़ोगे तो सब समझ में आने लगेगा। देखिए क्या है, एक छात्रा जो है दस तीन अंक की संख्याओं के औसत निकालता है। एक छात्रा क्या करता है, दस तीन अंक की संख्याओं के औसत निकालता है। दस हैं, कितनी संख्याएं हैं, दस, और तीन अंक की संख्याओं का औसत निकालता है, लेकिन वह गलती से क्या करता है, संख्या के अंकों को बदल देता है। गलती से क्या करता है, संख्या के अंकों को बदल देता है, जिससे उसका औसत जो है तीन उनतालीस दशमलव छः बढ़ जाता है। औसत क्या होता है, उनतालीस दशमलव छः बढ़ जाता है। क्या करना है, average जो होता है उनतालीस दशमलव छः बढ़ जाता है। average क्या होता है, उनतालीस दशमलव छः बढ़ जाता है। जब average उनतालीस दशमलव छः बढ़ जाता है तो हम निकालेंगे सम। सम क्या हो जाएगा, उनतालीस दशमलव छः लिखा ही है और संख्याएं कितनी है, दस। संख्याएं कितनी है, दस। दस तीन अंक की संख्याएं हैं, तो दस का इसमें अगर हम गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन सौ छियानवे। बताइए समझ आया? तो इसका सम कितना बढ़ जाएगा, सम इसका बढ़ जाएगा तीन सौ छियानवे। सम कितना बढ़ जाएगा, तीन सौ छियानवे, इसका सम भी बढ़ जाएगा। अब तीन अंक की संख्याएं हैं, कैसी संख्याएं, तीन अंक की संख्याएं कौन कौन सी हैं, एक तो देखिए ए बी सी, और उसमें क्या होता है, बढ़ जाता है। तो उस संख्या के इकाई और सैकड़े के स्थान पर अंकों का अंतर ज्ञात कीजिए। इकाई पर देखिए ये है, सैकड़े पे ये है, इनका अंतर ज्ञात करना है। तो इसका क्या हो जाएगा, सी बी ए, इनके अंकों को हमने बदल दिया, इनके अंकों को क्या किया, बदल दिया। तो जब अंकों को बदल देंगे, देखिए संख्या पहले के कौन सी थी, सौ ए प्लस दस बी प्लस सी। बताइए यही संख्या होगी, सैकड़ा वाली संख्या सौ ए प्लस दहाई वाली दस बी प्लस इकाई वाली सी, और इसका क्या हो जाएगा सौ सी। इसमें सैकड़ा वाले में सौ से गुणा कर दिया, दहाई वाले में दस से गुणा कर दिया और इकाई वाले में सिंगल रखा इकाई से। अब इसका हम अंतर निकालेंगे। जब इसका अंतर निकालेंगे तो घट नीचे वाली संख्या क्या हो जाएगी, घटाने पर क्या होता है, चिन्ह बदल जाते हैं, तो ये वाली संख्या कट जाएगी, प्लस माइनस की कट जाएगी। अब हमें इस चिन्ह से मतलब है नीचे वाले से। अब देखिए माइनस प्लस के सौ ए है, माइनस का ए है, तो प्लस के निन्यानवे ए बचेंगे कि नहीं बचेंगे। अब देखिए प्लस का सी है, माइनस के सौ सी है, तो माइनस के निन्यानवे सी बचेंगे कि नहीं बचेंगे। अब इससे हमने क्या किया, निन्यानवे कॉमन ले लिया, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा ए माइनस सी। बताइए कोई दिक्कत यहाँ तक, ए माइनस सी आ जाएगा नहीं आ जाएगा। अब निन्यानवे ए माइनस सी इसका अंतर आ गया। और यहाँ पे हमने देखा था जो सम था वो इतना बढ़ गया था, यहाँ पे हमारे हिसाब से कितना आया, इतना आया, तो इन दोनों को हम क्या कर देंगे, बराबर कर देंगे। निन्यानवे ए माइनस सी बराबर तीन सौ छियानवे। ठीक है, अब इसको निन्यानवे से जब इसको डिवाइड करेंगे तो कितनी बार कट जाएगा, चार बार कट जाएगा, तो ए माइनस सी बराबर कितना आ गया, चार। यही सैकड़ा और इकाई वाली संख्याओं का अंतर हो जाएगा। ठीक है, और देखिए ये क्या होता है, ये क्या होता है, ये तो सम होता है, सम इतना बढ़ गया है। अगर बताइए average इतना बढ़ जाएगा तो सम इतना बढ़ जाएगा, सम इतना बढ़ जाएगा। हम देखते हैं संख्या पलट के देख लेते हैं और उनके बीच में अंतर निकाल लेते हैं, फिर देखते हैं कितनी संख्या बढ़ जाती है। जैसे सैंतीस संख्या थी, इसको हमने क्या किया, तिहत्तर लिख दिया। अब इनको हम घटा लेते हैं तो देखते हैं कितना आ गया, छत्तीस आ गया। इसका मतलब कितनी संख्या बढ़ गई, छत्तीस बढ़ गई। उसी प्रकार हमने क्या किया, ये संख्या थी इसको हमने बदल लिया, तो इससे क्या हुआ, सही छत्तीस बढ़ गया। ठीक है, यही इस सवाल का आंसर है। ठीक है, अब देखिए इसके बाद आगे के सवाल देखिए। इसके बाद देखिए आगे का सवाल ये है कि छः पुरुष की औसत आयु चार चार वर्ष बढ़ जाती है। छः पुरुष की औसत आयु चार वर्ष बढ़ जाती है। तो इसमें क्या करना है, सबसे पहले लिखेंगे average. Average कितना होता है, चार वर्ष बढ़ जाता है। average कितना बढ़ जाता है, चार वर्ष बढ़ जाता है। average चार वर्ष बढ़ जाता है तो सम क्या हो जाएगा, सम में क्या हो जाएगा, छः पुरुष हैं तो सम में क्या हो जाएगा, चार गुणे छः यानी कितना हो जाएगा, चौबीस बढ़ जाएगा। कितना बढ़ जाएगा सम, सम बढ़ जाएगा चौबीस। जब उसमें से एक की उम्र इक्कीस और तेईस वर्ष है, उनकी जगह दो नए पुरुष आते हैं, तो नए पुरुष की औसत आयु ज्ञात कीजिए। देखिए जब दो नए पुरुष आते हैं, दो की जगह जब दो नए पुरुष आते हैं, देखिए जो नए पुरुष हैं उनकी औसत आयु, उनकी उम्र कितनी हो जाएगी, न्यू पर्सन जो नए पुरुष आते हैं उनकी क्या हो जाएगी। देखिए सबसे पहले तो इक्कीस गए हैं, इक्कीस वाला गया, तेईस वाला गया, तो जो नया नए दो आए हैं उनके हिसाब से चौबीस बढ़ गया है। आयु कितनी बढ़ गई है, चौबीस बढ़ गई है। तो चौबीस बढ़ने का मतलब क्या हुआ, इक्कीस तो लाया लाया होगा, तेईस भी एक लाया होगा, प्लस चौबीस और ज़्यादा लाया होगा, तभी तो चौबीस बढ़ गई है। मतलब इक्कीस और तेईस वालों को हटाया गया है, उसकी जगह पर दो नए शिफ्ट किए गए हैं। जब दो शिफ्ट किए गए हैं तो चौबीस बढ़ गई है, तो इक्कीस और तेईस उनकी तो होगी होगी, प्लस चौबीस और होगी। ठीक है, अब देखिए इनको हम जोड़ लेते हैं तो कितना हो जाएगा, इक्कीस और चौबीस को चार एक आठ और दो दो छः, कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा इनकी अड़सठ हो जाएगी। और इनसे पूछा क्या गया है, जब दोनों का आयु निकालनी है, क्या करना है, दो की average आई है तो average निकालना है, तो क्या हो जाएगा, दो का average बराबर पदों का योग अपान पदों की संख्या सम बढ़ा है, तो नंबर कितनी है दो। जब दो से इसको डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, चौंतीस। तो average आयु कितनी आ जाएगी दोनों की, नए न्यू वालों की चौंतीस आ जाएगी। यही इस सवाल का आंसर है। ठीक है, इस तरीके से आप सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, फिर आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, धन्यवाद।